नमस्ते, मेरा नाम मंटू है और स्वागत है फिर से आपका अपना एक प्यारा सा यूट्यूब चैनल DLS education में। आज के इस वीडियोस में हम बात करने वाले हैं कक्षा ग्यारहवीं के गणित के प्रश्नावली एक दशमलव दो पे। इसके पिछले वाली वीडियोज यदि आप नहीं देखे हुए हैं तो प्लेलिस्ट से जाकर के उन सभी वीडियोस को आप बारीकी से जाकर के देखिए और समझने का प्रयास कीजिए। किसी भी प्रकार की दिक्कत होती है नीचे कमेंट बॉक्स में आप हमें कमेंट जरूर कर दीजिएगा ताकि हमें पता चले कि कैसी और कौन सी दिक्कत आपको हो रही है। तो चलिए समय को ध्यान में रखते हुए आज की इस क्लास को शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले कहना चाहेंगे कि अभी तक इस वीडियोस को लाइक नहीं किए हैं तो जल्दी से इस वीडियोस को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके इस परिवार का एक सदस्य बन जाइए, तो ही आपको वीडियो रेगुलर मिल सकेगी। तो प्रश्नावली एक दशमलव दो में सबसे पहला नंबर जो प्रश्न है वह प्रश्न बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन रिक्त समुच्चय के उदाहरण है। यानी कि कुछ प्रश्न आपको दी गई है और उसमें से बताना है कि इनमें से कौन-कौन जो है वह रिक्त समुच्चय है। तो सबसे पहले आपको यह जानना होगा कि आखिर में रिक्त समुच्चय क्या होती है। तो रिक्त समुच्चय क्या होती है आपको पिछले वाली वीडियोस में बता चुके हैं, तो इसलिए आपको बोल रहे हैं कि आप जा करके पहले प्ले लिस्ट से आप उन सभी वीडियोस को देखिए तो आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगा। फिलहाल थोड़ी सी बात आपको बता देते हैं कि रिक्त समुच्चय क्या होती है, फिर इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। बहुत ही आसान है, ध्यान से बने रहिए, है ना। देखिए रिक्त समुच्चय की यदि बात करें तो रिक्त समुच्चय वैसा समुच्चय होता है जिसमें एक भी अवयव नहीं होता है, यानी कि वह समुच्चय जिसमें अवयव की संख्या शून्य हो, उसमें एक भी समुच्चय नहीं हो, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, तो रिक्त समुच्चय कहते हैं। ठीक है, क्लियर, जिसमें एक भी अवयव उपस्थित हो ही नहीं। जैसे मान लीजिए पहला नंबर ही प्रश्न आपको बोल रहा है कि दो से भाज्य विषम प्रकृत संख्या का समुच्चय। दो से भाज्य कह रहा है कि दो से भाग होनी चाहिए, भाज्य होनी चाहिए, वो भी कॉमन, तो विषम प्रकृत संख्या। तो ये आप हमें ये बताइए कि क्या दो से कोई ऐसा विषम प्रकृत संख्या है जो दो से भाग हो जाएगी? कोई विषम प्रकृत संख्या ऐसा है जो दो से भाग होगी? तो नहीं है, एक भी नहीं है। यानी कि इसमें अवयव की जो संख्या हो जाएगी वह क्या हो जाएगी, तो जीरो हो जाएगी। जब इसमें अवयव की संख्या जीरो हो जाएगी यानी कि इसमें एक भी अवयव नहीं है, यानी कि यह आपकी रिक्त समुच्चय हो जाएगी। आपको यहां तक समझ में आई? चलिए और भी एग्जाम्पल देखते हैं, आपको समझ में आ जाएगी। तो यही चीज यहां पे लिखा गया है, ध्यान से देख लीजिए। ऐसे ही आप लिखिएगा नोटबुक में, जो आप लिख रहे हैं, नोटबुक जो बना रहे हैं, है ना, आपको बोले हैं कि देखिए मैथ का जो है वह आप नोटबुक बना लीजिए, आप नोट्स इसका तैयार कर लीजिए। और रही फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का, तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का चैप्टर समाप्त होने के बाद से आपको पीडीएफ दे दिया जाएगा। आपको कैसे नोटबुक में लिखना है, यहां पे देखिए ध्यान से लिखा गया कि ऐसी कोई विषम प्रकृत संख्या नहीं है जो दो से भाज्य हो, इसलिए इस समुच्चय का कोई अवयव नहीं है, अतः हम कह सकते हैं या अतः यह एक रिक्त समुच्चय है। ओके, ऐसे आप लिख दीजिएगा, आपका पहला प्रश्न जो है वो क्लियर हो जाएगा, है ना, एक का पहला आपको बन जाएगा। दूसरा जो प्रश्न है वह देखिए बोल रहा है कि सम अभाज्य संख्याओं का समुच्चय, सम अभाज्य संख्याओं का समुच्चय बोल रहा है। अब बताइए सम अभाज्य संख्या का समुच्चय यदि बनाते हैं तो क्या उसमें अवयव होंगे या नहीं होंगे? तो जी हाँ, उसमें अवयव होंगे, क्योंकि दो जो है एक सम अभाज्य संख्या है। सम अभाज्य, सम अभाज्य का मतलब क्या होता है आपको क्लियर कर चुके हैं पिछले वाले वीडियोज में। आपको भाज्य क्या होता है, भाज्य क्या होता है, सम अभाज्य क्या होता है, यौगिक संख्या क्या होती है, योगऋण संख्या क्या होती है, आपको उसमें पूरा बता दिए हैं। प्रकृत संख्या, परिमेय संख्या, परिमेय संख्या। तो वीडियोज आप देखिए, जाइए प्लेलिस्ट में, में जाएंगे तो वहां पे वीडियोज मिल जाएगा क्लास 11 के मैथ का, ठीक है, उसी में सब वीडियो है, रेगुलर देखिए वीडियो, सब समझ में आ जाएगा। देखिए फिलहाल यहाँ पे हम बता देते हैं, बार बार बताते हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो। देखिए सम का मतलब क्या होता है, सम और विषम, ये तो आपको पता है कि सम क्या होता है, विषम क्या होता है। तो सम, तो दो जो है एक सम है और दो सम होने के बावजूद भी यह एक अभाज्य संख्या है। अब अभाज्य संख्या क्या होता है कि जिसका केवल दो गुणनखंड हो, दो से ज्यादा उसका गुणनखंड न निकले तो ही आपका अभाज्य संख्या होता है। तो इसका गुणनखंड कीजिएगा तो एक निकलेगा, दो निकलेगा, यानी कि इसका गुणनखंड जो है वह दो है, दो से ज्यादा भी नहीं है और ये एक सम भी है। इसी को बोलते हैं सम अभाज्य संख्या। दो जो है एक सम अभाज्य संख्या है, यानी कि एक अवयव उपस्थित हो जा रहा है। तो जब एक अवयव उपस्थित हो जा रहा है इसलिए हम इसे कहेंगे कि यह एक कौन सी समुच्चय है, तो यह एक हमारी रिक्त समुच्चय नहीं है, ये रिक्त समुच्चय नहीं हो सकती है। बस हमें यह पूछ रहा था कि क्या हमें ये रिक्त समुच्चय है या रिक्त समुच्चय नहीं है। क्लियर हो गया, हो गया। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। वही चीज यहाँ पे लिखा हुआ, देखिए ध्यान से कैसे लिखेंगे उससे दिखा देते हैं कि सम अभाज्य संख्या केवल दो है, अर्थात एक अवयव इसमें है, अतः यह एक रिक्त समुच्चय नहीं है। यह क्या है, यह एक रिक्त समुच्चय नहीं है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बोलते हैं। देखिए इस क्लास की जो है हम लाइव क्लास लिए हुए थे, लेकिन क्या हुई कुछ नेट की प्रॉब्लम की वजह से आवाज कट कट के जा रहा था, कुछ लोग अच्छे से उसमें जुड़ नहीं पा रहे थे, तो दिक्कत हो रहा था, इसलिए हमने सोचा कि क्यों नहीं वीडियो बना करके ही दे दिया, है ना। साढ़े आठ बजे वीडियो आती है, ठीक है, आप ध्यान में रखे रहिएगा। लेकिन आज जो है वो पहले वीडियो दिया जा रहा है, क्योंकि कल जो वीडियो थी वह अपलोड की गई, यानी कि लाइव लिया गया, लेकिन कुछ प्रॉब्लम हो गई, ठीक है। तो यदि अभी तक वीडियोस को लाइक नहीं किया तो लाइक करो यार, और चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन का ऑन करो ताकि वीडियो आपको रेगुलर मिल सके, ठीक है। और हमारे इस परिवार का एक सदस्य बनो, ठीक है, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप लोग शेयर कीजिएगा। चलिए अगला जो प्रश्न है ध्यान से देखिए, अगला प्रश्न बहुत अच्छा है, ध्यान से देखिए। बोल रहा है कि x समुच्चय है सभी x का, जहां x एक प्राकृतिक संख्या, कैसे पढ़ा जाता है इसे भी आप समझ से, ध्यान से समझ लीजिए, पढ़ा कैसे जाता है।
कि x समुच्चय है सभी x का। कुछ लोग इसको इंग्लिश में उच्चारण करते हैं, हम आपको हिंदी में उच्चारण करके बता रहे हैं कि x समुच्चय है सभी x का, जहां x एक प्रकृत संख्या है और x का जो मान है, x का जो मान है वह पांच से छोटा होना चाहिए। X का जो मान होनी चाहिए वह पांच से छोटी होनी चाहिए, साथ ही x का मान जो होनी चाहिए वह सात से बड़ा होना चाहिए। एक दो कंडीशन इसमें दिया है। एक कंडीशन में बोल रहा है कि जो x का मान होना चाहिए वह क्या होना चाहिए, पांच से छोटा, और वही x का मान क्या होना चाहिए, सात से बड़ा। अब ये बताइए कि पांच से छोटा और सात से बड़ा कोई ऐसा प्रकृत संख्या या कोई प्रकृत संख्या होती है? होती है? नहीं होती है। पांच से छोटा सात से बड़ा एक ही प्रकृत संख्या आपको बताना है, माने उसमें के बीच की प्रकृत संख्या, तो उसके बीच की कोई प्रकृत संख्या होगी। पांच से छोटा कीजिएगा तो एक से लेकर चार तक होगी, और सात से बड़ा कीजिएगा तो सात से आगे की होगी। तो ये पूछ रहा है कि सात से क्या चीज बड़ा होना चाहिए या पांच से छोटा जाना चाहिए, तो कोई मिल में नहीं करेगा। तो यानी कि इसमें क्या है, अवयव की संख्या जीरो है। तो जब इसमें अवयव की संख्या जीरो हो जाएगी तो इसलिए यह कौन से समुच्चय हो जाएगी, तो रिक्त समुच्चय हो जाएगी। यही चीज यहां पे आपको दिखाने का प्रयास किया गया, लिख करके बताया गया कि आप किस तरीकों से लिख सकते हैं। यहां पर देखिए लिखा गया है कि पांच से छोटी और सात से बड़ी प्रकृत बड़ी प्रकृत संख्या नहीं है, अतः एक रिक्त समुच्चय है। ठीक है, यानी कि इसमें एक भी अवयव नहीं है, इसलिए कौन सी समुच्चय हो जाएगी, तो रिक्त समुच्चय हो जाएगी। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है वो बोल रहा है कि y समुच्चय है सभी y का। यहां पे y दो गो बिंदु है, y समुच्चय है सभी y का, जहां वायु वायु बोल रहे हैं, y किन्हीं भी दो समानांतर रेखाओं का उभयनिष्ठ बिंदु है। किन्हीं भी दो किन्हीं भी दो समानांतर रेखाओं का उभयनिष्ठ बिंदु है। उभयनिष्ठ का मतलब क्या होता है कि वो दोनों में बिंदु उपस्थित होनी चाहिए। अब बताइए कि दो बोल रहा है समानांतर, तो समानांतर जब बोल रहा है, दो रेखा बोल रहा है समानांतर होनी चाहिए, तो जब ये समानांतर बोल रहा है तो इसके बीच में जब ये प्रतिच्छेद करेगा ही नहीं, जब काटेगा ही नहीं, तो जब नहीं काटेगा तो इसमें कोई उभयनिष्ठ बिंदु होगा ही नहीं। जब होगा ही नहीं यानी इसका मतलब क्या हो गया, इसमें अवयव की संख्या जीरो हो जाएगी, यानी कि यह एक कौन से समुच्चय हो जाएगी, तो यह रिक्त समुच्चय हो जाएगी। ठीक है, क्लियर हो रहा होगा। अब आप आज के बाद से आपको तो इसमें रिक्त समुच्चय है, रिक्त समुच्चय नहीं है, आपको समझ में आ गया होगा, और परिभाषा भी याद हो गया होगा कि रिक्त समुच्चय किसे कहते हैं। वैसा समुच्चय जिसमें अवयव की संख्या जीरो है, रिक्त समुच्चय कहते हैं, या वैसा समुच्चय जिसमें एक भी एलिमेंट्स नहीं हो, एक भी संख्या नहीं हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं, रिक्त समुच्चय कहते हैं। ठीक है, एलिमेंट्स का मतलब हो गया आपका, यहाँ पे जो भी उच्चारण करना चाहिए एलिमेंट्स का मतलब हो गया कोई अवयव हो या कोई तत्व भी कहता है, एलिमेंट्स कुछ भी हो सकता है, मतलब उसमें एलिमेंट्स उपस्थित ही नहीं हो, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, उसे हम क्या कहेंगे, तो वह रिक्त समुच्चय है। समझ में आ गया कि रिक्त समुच्चय क्या होती है और इसमें से कौन कौन जो है रिक्त समुच्चय है, कौन कौन रिक्त समुच्चय नहीं है।
इसे किस तरीकों से लिखना है अपने नोटबुक में, तो देख, देख लीजिए। यहाँ पे है कि चूंकि समानांतर रेखाएं कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती है, जब यह नहीं काटेगी अतः उनमें कोई उभयनिष्ठ बिंदु नहीं है, इसलिए क्या हो जाएगी, यह रिक्त समुच्चय हो जाएगी, इसमें एक भी एलिमेंट्स नहीं है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ये प्रश्न तो क्लियर हो गया ना, आप हमें बता दीजिएगा, नीचे बताइएगा कि हाँ आप सभी को पढ़ने में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर मजा आ रहा होगा तो हमें और ज्यादा उत्सुक होगा पढ़ाने में, मजा आएगा हमें भी पढ़ाने में, रेगुलर जो होगा वीडियो मिलेगी, आप ज़्यादा से ज़्यादा देखिएगा, वीडियोस को लाइक कीजिएगा तो बहुत अच्छा लगेगा हमें। ठीक है, इतना मेहनत से आपको अगर पढ़ाया बताया जाता है तो इतना काम आप जरूर कर दीजिए। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग, प्रश्न संख्या दो की ओर। देखिए अब प्रश्न संख्या जो दो है वो दो में देखिए क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि निम्नलिखित समुच्चय में से कौन जो है वह परिमित और कौन अपरिमित समुच्चय है। अब यहाँ पे बोला है परिमित और अपरिमित, ये भी बहुत अच्छा है, आपको बताया है परिमित किसे कहा जाता है और अपरिमित किसे कहा जाता है, है ना। परिमित और अपरिमित समुच्चय का मतलब क्या होता है उसे समझिए। देखिए परिमित कहने का मतलब क्या हो गया कि उसमें अवयव की जो संख्या होनी चाहिए वो लिमिट होनी चाहिए, यानी कि उसकी अवयव की जो संख्या है उसमें निश्चित होनी चाहिए, जितना बोल रहा है उतना ही अवयव उपस्थित होना चाहिए, उससे ज्यादा अवयव उपस्थित नहीं हो जाना चाहिए, तो हमारी परिमित होगी, अन्यथा वो अपरिमित हो जाएगी। ये डिफिनीशन आपको बता चुके हैं वीडियोस में, जहां बताए थे समुच्चय के प्रकार, उसमें थंबनेल पर लिखा हो गया होगा, उसमें आपको बताए थे प्रकार में आपको बताए थे समुच्चय के प्रकार होती है, समुच्चय के प्रकार में परिमित क्या होता है, परिमित क्या होता है, रिक्त समुच्चय क्या होता है ना, बहुत से समुच्चय आपको बताए। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे देखिए सबसे बोल रहा है, सबसे पहला जब आपको क्वेश्चन कराएंगे ना तो सब समझ में आ जाएगा। देखिए पहला प्रश्न क्या है, पहला प्रश्न यही है कि वर्ष के महीने का समुच्चय। अब वर्ष यानी कि ईयर्स, ईयर्स क्या है मतलब हो गया आपका वर्ष जितना माह चलता है, महीना, तो महीना चलता है उसका संग्रह बनाना है। आप बताइए कि जब महीना का संग्रह हम लोग करेंगे, या आप करें या हम करें, आप कीजिएगा तो कहिएगा कि बारह महीना होता है, हम भी करेंगे तो कितना महीना होता है, बारह महीना ही होता है, यानी कि यह निश्चित है, ये लिमिट है, इससे ज्यादा महीना नहीं हो सकती है। जब नहीं हो सकती तो कौन सा समुच्चय हो जाएगी, परिमित समुच्चय हो जाएगी। ठीक है, कौन सा समुच्चय हो जाएगी, परिमित समुच्चय, परिमित समुच्चय हो जाएगी। ओके, चलिए, अन्यथा क्या हो जाती, अपरिमित हो जाती, तो ये परिमित समुच्चय है। दूसरा प्रश्न बोल रहा है कि एक कमा दो कमा तीन dot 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 अनंत तक जा सकता है ये। जब ये अनंत तक जा सकता है इसका मतलब ये तो निश्चित है नहीं, तो जब निश्चित नहीं है तो ये कौन से समुच्चय हो जाएगी, तो अपरिमित समुच्चय हो जाएगी। ठीक है, तो इसे आप कह दीजिएगा अपरिमित है। चलिए अगला जो प्रश्न है तीन नंबर, तीन नंबर बोल रहा है कि एक कमा दो कमा तीन dot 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 ninety nine यानी कि निन्यानवे कमा सौ, यानी कि एक से लेकर के सौ के बीच में ही है, जब एक से लेकर के सौ के बीच में ही है, उससे ज्यादा नहीं है, उसी के बीच में है, यानी कि निश्चित है। जब ये निश्चित हो जाएगी तो कौन सी समुच्चय हो जाएगी? तो परिमित समुच्चय हो जाएगी। इसलिए इसकी जो संख्या हो जाए, इसलिए जो ये हो जाएगी कौन सा समुच्चय, तो ये परिमित समुच्चय हो जाएगी। बस आपको यही बताना था कि परिमित क्या होता है, अपरिमित क्या है। अब तो अपने मन से बता बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आप एसएफ का बुक लीजिए। अगर आप आईआईटी जेईई मेंस का तैयारी करना चाहते हैं, आप जीवन में कुछ अच्छा करना चाहते हैं, तो NCERT के साथ साथ आपको कई प्रकार की पब्लिकेशन का बुक पढ़ना होगा, कई बुक पढ़ना होगा आपको, और बारीकी से। और आपको बोलते हैं कि कोई दिक्कत होती है आप नीचे में कमेंट कर दीजिए, हम आपको समझाने का प्रयास कर देंगे। अगर इस वीडियोज को या कोई भी मेरी वीडियोज आती है उसे शांत बैठ करके अगर आप समझ लेते हैं, अगर दिक्कत होती है तो हमें बता देते हैं, फिर से आपको जब हम बता देंगे तो आपको हमेशा जो होगी ना वो दिमाग में बैठ जाएगी, कभी भी आप नहीं भूलिएगा, कभी भी। ये आप देख रहे हैं पढ़ाई जैसी कराई जा रही है, आप समझ रहे हैं, भले ही हम स्क्रीन पे नहीं आके बता रहे हैं, लेकिन आप सभी का सहयोग होगा तो हम जरूर स्क्रीन पे एक दिन आएंगे और स्क्रीन पे आकर के और भी अच्छे तरीकों से बताने का प्रयास करेंगे। बस आप सभी हमारे साथ बने रहिएगा। चलते हैं तो आपको एक बार दिखा देते हैं कि अपने नोटबुक में जो है वो कैसे लिखिएगा। देखिए, देख लीजिए, पहला जो प्रश्न था उसे आप लिख दीजिएगा कि वर्ष के महीनों का समुच्चय परिमित समुच्चय है, क्योंकि इसमें समुच्चय के बारह अवयव हैं जो वर्ष के महीने हैं। चलिए दूसरा में लिख दीजिएगा कि एक अपरिमित समुच्चय है क्योंकि इस समुच्चय में अपरिमित प्रकृत संख्या है, इस प्रकार से लिख दीजिएगा। तीसरा में जो है वह है कि यह एक परिमित समुच्चय है क्योंकि इस समुच्चय में प्रथम सौ ही प्रकृत संख्या है, है ना। चलिए चौथा जो प्रश्न है, चौथा इसका उत्तर, तो चौथा उत्तर आपको समझा देते हैं, फिर से आपको दिखा देते हैं। देखिए चौथा बोल रहा है फोर नंबर कि सौ से बड़े धन पूर्णांकों का समुच्चय। अब देखिए सौ से बड़ा बोल रहा है, अब सौ से बड़ा बोल रहा है लेकिन ये निश्चित नहीं किया है कि यहीं तक जाना है। सौ से बड़ा एकदम लेकर के चले जाओ, सौ से बड़ा, सौ से बड़ा तो बहुत ज्यादा हो जाएगा भाई। तो जब बड़ा हो जाएगा, बहुत ज्यादा हो जाएगा, तो कौन सा समुच्चय हो जाएगा? अपरिमित समुच्चय हो जाएगा। तो यही लिखा गया है कि यह एक अपरिमित समुच्चय है क्योंकि सौ से बड़े अनगिनत धन पूर्णांक हो सकती है। ठीक है, चलिए अगला जो प्रश्न है उसे देखिए। अगला प्रश्न जो है वो अगला प्रश्न बोल रहा है, तो पांचवा नंबर जो प्रश्न है वो पांचवा नंबर बोल रहा है कि निन्यानवे से छोटे अभाज्य पूर्णांकों का समुच्चय। निन्यानवे से छोटे, किससे छोटे? तो निन्यानवे से छोटे। अब बताइए निन्यानवे से छोटे कहिएगा तो निन्यानवे से छोटे यानी कि निन्यानवे से ज्यादा आगे जाना नहीं है, निन्यानवे से पीछे ही रहना है, नीचे ही रहना है। तो जब पीछे या नीचे रहना है, निन्यानवे से ज्यादा आगे जाना नहीं है, तो अनगिनत होगा नहीं। जब अनगिनत होगा नहीं यानी कि परिमित हो जाएगा, ये लिमिट है, निश्चित है, तो ये परिमित समुच्चय हो जाएगा। उसी चीज को आप नोटबुक में लिख दीजिएगा कि यह एक परिमित समुच्चय है क्योंकि निन्यानवे से छोटी पच्चीस अभाज्य संख्याएं होती हैं जो दो, तीन, पाँच, सात और नाइनटीन सेवन तक होती है। तो ये आप चीज लिख दीजिएगा, आपको समझ में आ गया होगा कि परिमित क्या होती है, अपरिमित क्या होती है, रिक्त समुच्चय क्या होती है। यहां तक तो किसी प्रकार की दिक्कत हो ही नहीं रही होगी।
ठीक है, यहां तक समझ में आ रहा। चलिए, तो आज के इस वीडियोस में बस इतना ही रहने देंगे, क्योंकि आपको बोले हैं कि जो वीडियोज होगी मेरी छोटी छोटी वीडियो जाएगी और छोटी छोटी में हर चीज आपको समझाने का प्रयास करेंगे। बहुत ही कम कम प्रश्न करेंगे लेकिन अच्छे से क्लियर करेंगे। लेकिन कुछ लोग बोलते हैं कि सर एक घंटा का क्लास लीजिए। देखिए, हमें कोई परेशानी नहीं है एक घंटा का क्लास लेने में, परेशानी आपको हो जाएगी क्योंकि ज्यादा प्रश्न आपको बता दिया जाएगा, फिर आपको कंफ्यूजन ज्यादा हो होने लगेगा, फिर दिक्कत ज्यादा होने लगेगा। लेकिन अगर आप में क्षमता है और ज्यादा से ज्यादा भी स्टूडेंट जुड़ जाते हैं तो एक घंटा क्या आप कहिएगा तो मतलब बहुत ज्यादा समय तक चला सकते हैं आपके लिए क्लास, क्योंकि आपके लिए बस हम हैं और आपको हमारे लिए बनना पड़ेगा। तो अभी तक इस वीडियोस को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और इस वीडियोस को अपने दिल से लगा करके जरूर देखिएगा। और इस चैनल पे पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, हमारे इस परिवार का एक सदस्य जरूर बन जाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का इस वीडियोस देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।